कि गूट मॉनिंग खेंट्स मैं हूं किसोर कुमार और आप देख रहे हैं सक्सम क्लासेज यूटुब सेंगर कि मैं आपको इक्यास पुराओंगा पोजित पहले इक्यास सब्स्वनिक भारत कियास आधनीक भारत एक्यास में हम गांदी जी जी के उपर चर्चा करेंगे सब्सक्ति और गाणिजी के उपर चर्चा करने से पहले मैं आपको अपना परिचे देता हूं किसार कुमार मेरा नाम में आपको बता दिया मैं वर्थमान में डबल यह हो एसिस्टेंट एगांट पर रास्तान सरकार में करी रहती है पूर मेरा चैन ग्राम सेख के पत्वे भीवा ग्राम सेख के पत्वे चार वर्ष तक सेवाई दी और मैं यह वेश्री का अभेष्टी रहा हूं बहुत लंबे टाइम तक 2013 से लेके 2016 तक मैंने में सुरू से और इस्ट्री मेरा और नेट है तो हम सबसे पहले आज हम गांदी जी के उपर चल्चा कमते हैं गांदी जी का भाती इतियास में क्या योगदान रहा उनके विक्तिकत चीवन के कुछ महत्वपूर्ण पहलू जो एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है उन सब बिंदू को हम साथ मे लेकर चलेंगे जो बिंदू एक्जाम पॉइंट अफ्यू से इंपोर्टेंट है F सारे बिंदु हमकवर करते चलेंगे कौन GO say supposedly लाश्टेर हां व्या डोलगों से चरन कंते टाइम माय गंदी जी जी के दौरा कौन को से संपधन किए गए कौन की लिगत क्टाविय उन्के दौरा निगाले गई को दौर से मिर्ठी के दवरा निगाले गए तो उन सब को पर हम सिल्चिवे बार चर्चा करेंगे तो एक बार जन्रल चर्चा हम करते हैं गादी जी के लेक्टिकर जीवन के उपर लेक्टिकर जीवन के कुछ मर्तों बिंगु है जो वह गादी जी का पहले पूरा नाम कि पहले प्राषंगे जारे कि ईसे कि पिता जी माता जी का नाम है उनकी परसंगी के जारे कि कि जो कॉंपिटिशन का जो इस तरह दिन बदीन बढ़ता जा रहा है के जो सुरुदुद्र आंदूलन में उन्का योगदान उस योगदान में उनके हुआ कानदूलन के मुहत्तुपूर बिंद्व कौन कौन से उनको मतलब कैंदर में लेकर उनके आजबास के बिंद्वों पूब चुदे ववे प्रस्ण बनते हैं और गांदी जी इद्यास का एक ऐसा टॉपिक है जो अन्य Тут कि हर कंपेटिशन की सलभस में मिलेगा आप फर्स्ट रेट की तेरी करो आईयस की तेरी करो और दोंचस्टबल की तेरी करो पड़ारी की तेरी करो या और किसी भी कंपेटिशन की त्यारी करो गांधी जी के उबर प्राश्न अवस्य रहें के तो गांधी जी की माता का नाम कुथली भाई कृता तरम चंद गांधी माता कुथली भाई जान्म कि ओर मंदर फोर्वंदर गुजरात गुजरात राचे में फोर बंदर पोर बंदर किस दे पाहे हो है बजलाट मैं कि यह बज़ात पर मैं ऐख इस जेगे पोरबंदर आया हुआ है इस प्रदेश वो कहते है स्वाराश्टर का हिस्षा है पोरबंदर कभी प्रश्ण ऐसा भी आजा था कि कौन से इस्थान पर वहां पर ओप्षन नहीं हो पोरबंदर महांको अप्षन देट स्वाराश्टर इदर का यह इससा कौन सा कच के खाड़ी और यह अरब सादर है ठीक है गंधी जी का चन्व और बंतर बुज्राथ में कब हुआ गंधी जी का चन्व दिवस मुझे याद नहीं है 1869 आप कमेंट बॉक्स में लिखिये कि गंधी जी का चन्व दिवस कौन सा है और इस दिवस के रुखना मेरा जाता है और उस दिन और कौन से महापुरुष का जन्म दिन है गांदी जी का और बारत के पुरुपरदानमंत्री का जन्म दिवसे वह एक ही दिन है अब हम तर्चा करते हैं कि गांदी जी का गांदी जी बनना कब से शुरू है लंदन से इन्होंने बैरिष्टर की उपदी प्राप्त करने के बाद में एक गुजरती वेपारी दादा अब्दुल्ला का मुबदमा लड़ने के लिए लोगने जी लंदन से दक्षन अपरिका जाते हैं एक मुबदमा लड़ने के लिए वह वहां चाते हैं और उस समय वह वहां के इस्तती देखते हैं प्रवाशी बारतिय जो अंग्रेज मील मालिकों की जो कारखने हैं वहाँ पे काम कर रहे हैं उनकी इस्ततिय उनके साथ जो बेदभाव किया जा रहा है जिस तरीके का सोसन हो रहा है उस सोसन को देखते और वहां का इस्तानी है आंदोलन जो लोग चला रहे हैं उस आंधोननं में उन लोगों को एक पड़े लेक्ति की जरूरत होती है एक अवेक्ति की जरूरत होती है जो उनकी application लिख सके हौनका ग्यापन त्यार कर सके। और चुंकि महात्मा गंधी बैरिष्टर थे तो इस काली को करने में महात्मा गंधी से उप्युक्त और विक्ति कोई वही नहीं सकता तो इसके लिए उन्होंने गंधी जी को कहा उस वक्त गंधी जी युवा थे तो उन्होंने काम किया और उन बार्जियों ने मैसुस किया कि गांदी जी हमारा काम बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो फिर उसके बाद जिब गांदी जी दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के बाद में वापस आने को थे उसी दिन ऐसा काम कोई ऐसा कानून पास कर दिया वहां की सरकार ने तो दक्षण अपरिका में सरकार कोंचे थी उस वक्त किस वक्त गयर हो सबसे पहले अपने यह पॉइंट लिखते हैं कि एटीं नाइटी थी में गणी चिकावें दक्षण अप्रिका कर दक्षण अप्रिका कहाएं अपरिका माधीभ में अजगी अधीवर्यक अधीवर्यक यह माधीभ लेज़ना कि यहां से होते हुए ही वास्कों भारत आये तो यहां से ही गुजरती वेपारी वाहां पे दक्षन अप्रिका में बहुत पहले से तो कि गंदी जी भी एक गुजरती वेपारी वास्कों डिगामा को रास्ता बता है था उसी रास्ते का अनुसरम करते हुए वास्कों भारत आये थे ठीक है तक्षन प्रिका में कर गवें 1893 और किसले गए थे अब्दुल्ला पर केस्ट करने के लिए केस्ट कर दिया फिर उनको गंदी जी को भी रोग गया लोगों ने पर प्रिका में है अल मज़ेकर वहां पर वहां पर शीद्ग ऑने उनकों निखा लादा है यह गांधी जी के पेपर दो तीन पेपर में निकाले हैं जिन्द में से प्रस्ट ने गिए रहा सकता है कि कौन सार पेपर है जो गांधी जी ने अफरिका में निकाला था तो उस पेपर का नाम है इंडियन ओपिनियन कि और वहां पे गंधी जी ने ट्रोल्स्ट ये भॉं में आए था को पर दो आए ये तब दो निकाल में इसके सजोग से बनाया था इसमें का सजोग किया था इनके मित्र ने जिर्मन मित्र जन्मन मित्र छलेंबाग , अलेंबाग नाम उतका और वो गंदी जी के मित्र थे उन्होंने गंदी जी का स्योग स्याज़ को तोलस्टव अगल नाँक बनाई तोलस्टव फॉन तोलस्टव फॉन ते ? तॉलोस्टवाए एक लेखा गए वारंब पीस रिव तॉलोस्टवाथ कुला नाम इनका लिव तॉलोस्टवाए गांधी जी के दर्शन पे और गांधी जी के चिंदन पे और गांधी जी के चो तोर तरीके उनके उबल्द में ली सोधानary ये सोभगी है तो ये तो होके हैं घर्चा टर से खरेंगे मैं », और वारत में जो उनका क्या योगदान रहा बहुत लंबा चोड़ा возвращ pray how जो पॉइंट है उनको मिलेने के कोशिश करेंगे और चर्चा करते हैं और बागी का भी जो राष्टी अंदोलन है पुरा शारा अंदोलन जो है वो गंधी जी से किस प्रकार जूड़े हुगा है पूराम अधुनिक भारत का इत्यास जो है पूरा गंधी जी के इर्द पूर्णता है कि तो हम चर्चा करते हैं आगे चलते हैं है कि अधाले हम समझते हैं थोड़ा सब फिर गंधी जी जब दक्षिन अपरिका में थे अधारसो तिरानों में गंधी जी दक्षिन अपरिका चले गए फ्रेर बता है कि 20-22 वर्ष तक वहीं रहे तो अधारसो तिरानों में गये तो 22 वर्ष वा रहे तो 1912 में गंधी जी वापस आई इस दौरान भारत का क्या रोपता भारत की जो राजिती गंडाक्रम था वो कि अधानों को पदा होगा को कि राश्ट्री बारत्य राष्ट्रे गौमरिष की स्थापना का वहीं जी वादिया जो परतिगिरिया है थास्किन अगर्षिस प्रतिक्रियाथ जंतागी सांतीर सीर्फितिक्रिया प्रतिक्रिय। प्रतिरोद किया जाता है अपील प्रतिवेधन देना आवेधन देना गाया शिष्ट मंडल बेजना इस के इस प्रतिरोद में आगरिया है वहहाती जी भारत आये 1515 भारती राश्च्य कोमरेश की इसापने हो गई 1885 और गंदी जी के आने से पहले गंदी जी के भारती राश्च्य अंधोलन में सामिल होने से टाए गंधी जी आये 1915 में भारत आगे गंधी जी का भारत आगमन और जिस दिनां को गंधी जी भारत आये दे वो विशेस रोप से प्रवसी भारती दिवस के रूपर मना जाते है उसके प्रवसी भारतीय दिवस तो गंधी जी के जन्द दिन की अफर्ट सा ये मत व्होन हैं इसके ओपर प्रस्ण बन रहे हैं नौ जनुरी प्रति वस नौ जनुरी को परवसी भारती दिवस बनाई जाता है और नौ जनुरी अफुश्यों पंड़ा वो बंदी जी भारत आये थे तो इस तेहम तो वह बारत आये उसके बाद वह आते ही सीदे बार्दिय राष्ट्री अंदोलन में सामीर नहीं हुए गंधी जी बार्दिय राष्ट्री अंदोलन में सामीर हुए सितवार ए 917 संच में किरा ऐब यह गंधी जी रह पर भौष अघर कान दोलन करेंग घर मेंी तो पहले एक बार हम नज़र डालते हैं यहां पर कि अठासर पुचेशी में रश्टे कॉमरिस की स्थाफना लॉर्ड डफ्रीन उस्थें थे गर्वर्ण जन्रल कि कॉमरिस की स्थाफना भी थोड़ी चर्चा हो जाए यहां पर तकि बाद में उस्थेंट कि उस्थेंट थोड़ा समय बत जाएगा और इधर पुरा एकदम को रिलेट हो जाएगा पासकर राष्ट्रे अंदोलन और गंधिसी दोनों को अपने को को रिलेट करके पढ़ना है सारे टॉपिल एक दूसरे में उल्चे हुए हैं लॉड डफ्रीन के टाइम में इस्ताफना का रहा हुई थी कॉंग्रेस की और किस में क्या थी कि वह वह पूरा जो ते राष्ट्रे नेटरश्य जो था उसके उपर कॉंग्रेस की स्टाफना के बाद से कॉंग्रेस आभी रही है तो कॉंवेस के जो पुराने नेता थे गांजी जी से पहले के नेता फुर मैंसे कुछ के नाम लिखते हैं जाज़ा भाई नौरो जी सुरेंद्र नाथ बनर जी ग्योमेस चंद्र बनर जी गोपाल करश्म बोखले बाल गंगा दर दिलक विबिन चंद्र पाल इस थे नेता है तो वो नेता गांधी जी के बार घरा गंधी जी के आघमन से पहले कंगरेस की इसतर्ष्पी कैसी थी कॉंगरेस to여 सुरध अधिवेशन conference that उसरा इभा उनुनीस हो साथ है सूर्ध अधिवेशण कर शूर्ष अधिवेशन में कॉंग्रेस का वीवाजन हो गया था, वंग्रेस नरम दल और गरम दल में विवाजित हो दिती है, नरम दल और गरम दल और बहुत से लोगों के दिमाज में ये कि आए ये मिसक्तेप्शन है कि गण्जी की नरम दल में था और गरम दल में था गरम दल में था, गरम दल में था, ये इस्तथी गण्जी से पहले किये है यह इस्तिती उस वक्त की है जब गांदी जी दक्षन अप्रिका में थे और भारत में यह इस्तिती थी गरमदल और नरमदल में यह विवाजन हो गया था और आपको पता होगा निश जब बंगाल जी विवजन हो गया था कि 1905 में योजना बन गई थी और यह भलीवत हो गई 1906 में जब बंगाल विवाजन हो उस वक्त बंगाल में और उत्रपारत के पंजाब विहार इन छेत्रों में एक आंदोलन चला था सदेशी आंदोलन स्वधेशी अंदोलन से भारत में जो यह वर्ग जो था उनमें और जो क्रांतिकारी लोग जो थे उनमें एक अधिश्चर लाई थी उन्होंने ब्रिटिस सरकार के विरोध प्रतिरोध किया था उन्होंने विदेशी वस्तुओं का बैसकार किया था स्वधेशी अंदोलन में और स्वधेशी वस्तुओं को अपनाने पर बल दिया था तो यह अंदोलन चला था पुरा इसमें सरकार ने अपना डमन चक्र भी चलाया था तो नहीं हों आपिए करते हैं उसके वीकरित रह्म दल जोदिने canada के दिवारा से द्रविवादन बुइसाथ वश्वास करें वह गया और वही विवाद 1907 के अधिवेशन में स्वदेशी और स्वराज स्वदेशी यह तो स्वदेशी दूसरा स्वराज इन दो प्रस्तावों को पास कराना चाहते थे गरम दल के निता और शुरत अधिवेशन में इन के अधिष जाव शुरत अधिवेशन में नाम आ अधिविशन एक खनली है मतोफूर कि आंधिवेशन का गयार और सुर्सक्राई भूष अधिवेशन होगा आधिवेशन milliards कोमने सब neighbours प्रफ्ष आ 一 स्यूह व्सार चुने ढूंक कोई अगा कि के लिए कि नला झांधा कोई इसेी व्य ये गेर होकर गरम दल के नेदा जिन पृस्ताओं को परिधाराणा चाते थे जन प्रस्थाओं को घरंदल के नितड़ और परित कराना लाज बद रहा है बाल बंगदर तिलग विबिन चंद्रपाल यह तीन नाम तो आपको याद रहेंगे दाल बाल और पाल चौता नाम आप याद रगना अर्विन गोष अर्विन गोष भी गरमदल के लिए इनका दमन करने के लिए सरकार ने नरमदल के निताओं को डाल के रूर में इस्तेमाल किया बिठे सरकार के सुरू से पॉलिसी रही है फुट डालो राजबरो यहां पर भी उन्होंने जब गरमदल के निताओं के उपर उनको प्राम करना था उनके परती तोड़ा नर्मिक रभी आपने हैं और इसी दोरान भारत में मुस्लिम लिग की स्थापना होई 1906 और और उसके कुछ समय बाई 1909 में माले मिट्डो रिफॉर्म मारले मिंड़्यपार्पु यूए मुल्मानों को प्रतक निरवाचन मेंडल की सोउधा उख्लब गी 1909 बारती परिष्य लधिनयां के ब्रणा जो मानले मिंडर रिवांगे 1906 में मुश्लिम लिप की स्थापना और मानले मिंडर रिवांग यहीं से शुरू हो जाती है भारत में तो बोली के इंदुमिस्लिम विभाजरो हो यां से इसके सुरुआता है और लालवाल पाल को जेल में डाल जाता है फिर भारतिय जो राष्ट्री आंदोलन है उसमें ठेरावा जाता है कि माले मिंटर रिखॉम के बाद में फिर थोड़े दिन बाद में परदम विश्वविद की सुर्वात हो जा दिये में परदम विश्वविद की सुर्वात हो भी थी या आपकी सुम्दा के लिए मैं लिख देता हूं अजब में लिख देता हूं इस पस्ट आपके लएगा कि मुश्विद में मुश्विद की स्थावनाव किस ने की थी अब पुरे नाम गया वकार उल्मुल्क अब कुरे नाम याद में वकार उल्मुल्क यह है ड़गा के नवाब जागा के नवाब वकार उल्मुल्क अब दूसरे है यह यह दूसरे है अज़गा क्या है मुश्विम है सिया वसुनिक जो सिया मुश्विम है सिया मुश्विमों के पर्मु बहते है सिया मुश्विमों के पर्मुख होगे नवाब वकार उल्मुल्क और आगा घाने मुश्विम लेकी स्ताफ नवाब यह दूसरे हैं निसोट सेन्ट हैं निसोट नौ बार्थे परिशा जादिन्याम अर पॉइंट जो आरा है जिसको सुन्जाने की जुरूर देको अबन बही समझते चलेंगे निसोट नौ का बार्थे परिशा जादिन्याम यही है मान लें मिन्टो भी पॉंट सुदार तो पर बाते जाएंगे उनको तोड़ो तरह समझते जाएंगे इसमें पहली बार प्रतक निराचक मंडल की सुरुवाद बोई थी इसमें एक चीज नोट करने माली है कि इसमें से भारत के वाइसरा है कौन है मिन्टो है वो वाइसरा है और माले है जो भारत सची है मॉन्टेंग्यू चम्सपॉर्ड उन्नीस का अधिन्या में मॉन्टेंग्यू चम्सपॉर्ड शुदार के अधार पर बने है उसमें जो पहला नाम है मॉंटेंग्यू वह भाइसरा है और जो बहात का नाम है वह बहुत्यार जो जो पद बडा बद है उनका नाम पहले और जो पद छोड़ा है उनका नाम बारत में कि οι जो माले चल कू सि आपने याँ पर कहते हैं अपने यहां पर क्या जैता है कुसी बढ़ को के बीच के जो ब्रैब हुसी बडब ब्रिडेन में और अमेरिका में सेकरेटरी सचीव कहते हैं अधिवर्ग एबस नाम का भर्ग है बारत सची ब्सक्राइब मतरी दिए मार ले इसलिए यह बड़ा था क्यों गविट्र मीश्टर आगे और उनके यह साय मतलब एजन्ट उनके उनके वियाप पर यह काम संबाल एप पर इसके बाद में सांती रही बादी राचे अंदुबर में थेरा वा रहा है फिर थोड़ा सा गड़ना करम शुरू होता है 1914 में 1914 में विशेस गड़ना हुई थी परतम विश्वयक की शुरुआ मित्र राश्टेया एक हम मित्र राष्ट्र दूसरी तरफ 이ल्टी और जर्मदी के जो सेयों की राष्ट्र थे पर एक करत था साथा ठाले वहां जर्मनी के साथ लेकिनिलें संधी की गई गुप्त संधी विटेन के साथ और उस गुप्त संधी के तर इतली ने जर्मनी का साथ चो जिए तो विटेन उसमें पक्स था कि विटेन चोंकि विश्व यूद में उल्जा हुआ था तो बारत के कुछ वर्ग ने जो पहतिराश्ट्य अंदरों के दूड़े कुछ निताओं का वर्ग था उस वर्ग ने कहा कि कि यह पास में थोड़ा एरपोर्ट है तो एरपोर्ट की वज़े से वह थोड़ा डिच्च में सुब्राद इस लिए इस वीडियो को रोपना पढ़ रहा था था इसके लिए थोड़ा खे गया है कि 1914 में जो विश्वय यूद की शुरुआ थे विश्वय यूद में चुकि इंग्लेंड एक पाक्स था तो बारत के कुछ जो लिडिर थे उन लिडिर्स ने कहा कि इसको हम एक संभावना के रूप में देख सकते हैं क्यों ने जब बारत जब इंग्लेंड उल्जय हुआ ह कि अविश्वय यूद में तो हम एक बड़े इस तरह पर राष्ट्री अंदोलन के सुबागता है तो गांदी जी इस फिलोसोफी के प्रूद जी कहते हैं कि हम इंग्लेंड से उस वक्त मतलब इसके परती किरिया या बड़ा राष्ट्री अंदोलन हमें उस वक्त करना है ज विश्वय यूद का या यह किसी बहाना डोंड के या किसी मतलब ऐसे ऐसे कारण को आगे करके एक अवसरवादी अवसरवादी राजनिती का सहारा लेकर हमें अपना राष्ट्री अंदोलन नहीं चलाना है तो गांदी जी 1914 में जब विश्वय शरू हुआ तो गांदी जी अपिल्ट की कि हमें जो भी भारती है भारतियों को इस यूद में बिटी सरकार का साथ देना चाहिए अधार निश्व चौद से लेकर निश्व अठाव तक विश्वय चला है विश्वयूद में इंग्लेंड के जो विरुद जो पक्स था जर्मनी जर्मनी के साथ वाला जो पक्स था उसके साथ लेटा तुर्की इसली के विएख यह आर जर्मनी के साथ तुर्की टो जो लेख सो होता था यहां कर दो विश्वय को कि क्य거를 को मत्यकस ही आप वृविस्तों के जो मुस्लिम समु को है कि सब सिया सुननी सब मुस्लिम सुमुदाय का दार्मी गुरुप प्रोफट मुहम्मद के बाद में फिर खलीबाओं का सिस्ट्रम शुरू हो गया जा तो खलीबा पुरे मुस्लिम सुमुदाय का दार्मी गुरुप स्ट देटती तो हमें असरेылे कि हमैं क्या तुर्की संदी ऐसां दी विदृू के बाद मेंसे जबर देश्टती संदी ओभ दिती सेवाई कि थंदी सिवाए कि संदी जो बहुत ही अपमान जनक संदी तुर्की का जो ये जो पूरा समराजी था पूरा समराजी ब्रिटे अन्या और फ्रांस ना आपस में बांट लिया था खलीभा का पद्ध जो होता था वह भी समाप्त रख दिया गया था इसी बिंदु को लेकर भारत में खिलापत अंदोलंग की शुगात वी थी तो गंदी जी को खिलापत कमिट्री का अजिक्स बनाया गया था झीया तो मुस्हे द्वारत ऐसे राट में अवसेफ कंगरेस के साथ के जूट साथ किसानवर्ग को महिलाओं को दलितों को जंजातियों को समस्त वर्ग को कॉंग्रेस के साथ जोलना यह सब घठना करम हुआ गंधी जी के कॉंग्रेस में सामिल होने के बाद कॉंग्रेस के साथ सामिल होने के बाद में गंधी जी का सबसे पहला अंदूलन था को में उससे पहले गंधी जी के तीन अंदूलन पहला ना उनी सो सद्रा में को चंपरंग प्रोड़ी सो खेड़ा कि खेड़ा किसान अंदोलन चंपाइं किसान अंदोलन पुनिसो अथारा काई एंदाबाद मिल अंदोलन कि अंदोलन तर्फ मेंचोग इसमुटाइं अंदोल कि मैंने जो पॉइंट्स जो है रांजी जी को देकर वो पॉइंट्स हो पहले लिख जाते हैं अग्णिक पॉइंट्स को पूरांग चक्चा करते जाएंगी एक एक फिर्ट के अशेव गंदोलन 1920 22 22 अशेव गंदोलन मेंद में आंप ड़ेंगे चोरी चवणद कि शेव गंदोलन कि इसका क्या प्रवापड़ास यो गंदोलन पान। कि वार्दुली सत्यागरव कि गौष्णा कि लेकिन उससे पहले ही एक प्रवर्वरी को गौष्णा कि वार्दुली सत्यागरव कि गौष्णा किया जाएगा कि मुझसे पहले जोड़ा जोड़ी पांच होगे उस जाए से इस्तिकित कियाना पराएगा फिर उन्नी सब यह खतम होने के बाद आएगा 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 तो साइमन कमीशन और घंजी जी का क्या लिंक है कि में उसके बाद यह और इस और दोले कांग्रेशन और गांडी जी दोनों एकापार धांगे गौन्डेशन यह गजै जी गांजी जी और मतलब कॉंगरेश तो साइमन कमिशन आया उन्नी सो अटाइस में फिर उन्नी सो उन्तीस का लाव रदिवेशन का लाव रदिवेशन का लाव रदिवेशन वो क्यों महत्यू कुन है उसको भी उसको पर भी चल्चा करगी है ाव रदिवेशन के बादें जान के हमें इसमें अडिक्ष्ता करें जवालल नेरु में कि जवालल नरु पैली बार कौंसे अडिवेशन में कौण से अडिवेशन की अधिन्दी ओरदिवेशन के इस इसमें न् moderne जावालाग ने उसके बार में शुरू होता है उनीसो तीस में सभी ने अवज्ञान दो यह सब इसले लिखवा रहा हूं मैं पहले पहले यह पॉइंट वाई चप्शा इसले कर रहा हूं कि एक बार आप में दिमाग में फ्रेम बन जाए कौनसी कटनागरम पहले हुआ है कौनसा कटनागरम बात नहीं हुआ है कि उनीसो तीस सभी ने अवग्या दोलन इसी का हिस्सा था दैंडी मांग यही है नमक सत्यागर कि इस जवर पर कुछ ऐसा हुआ था लाहोर एदिवेशन में कुछ ऐसा हुआ था जिसकी वज़े से यह हुआ साइमें कमिशन बारत आया था उसी को लेकर यह सब राजमेदी शुरू हुए सब चर्चा करेंगे हम विस्तार में चर्चा करेंगे 1930 में जो हुआ सही ने अवग्या अंदुलन तो अंदुलन होता है तब क्या होता है अंदुलन करता और सरकार दोनों के बेच में उस वक्त टक्रा होता है उसी को अंदुलन क्याते है कि सरकार की बात को नहीं मानना है उनकी आध्या की अध्या करता है उस वर्ट होए थे ब्रिटेंड में गोल में समयलन गोल में समयलनों का कॉंगरेश ने बहिसकार किया था पहले गोल में समयलन में 1930 में पहला गोल में समयलन गुआ था लेकिन उस गोल में समयलन में कॉंगरेश ने या गांधी जीन ने इस्सा नहीं लिया क्योंकि उस वर्ट सजिने अध्या अंदोलंग चल रहा थे फिर बाद में और अंधोलंग को साथ करने के लिए पिर सर्कार समझता करती है फिर सर्कार समझता करती है तो गांजी जी के पास आते हैं मार्च 1931 में गांधी इर्विन समझता होता है इर्विन बहुन है इंग्रेटा होता है उन समझते की सदों के अनुजा उस समझते के आदार पर गांधी जी दूसरे भूल में बाग लेने के लिए दिटेंट जटे करें उसमें छोटा सा पॉइंट है वह कौन से जाज में बैठके गए थे राजगोदाना करके कुछ है MS-Rajpota नहीं थे याद रगें ना जाज का नाम है किस जाज में बैठकेक बूद दें पाथ है पर्थम गोल्बेस उमिलन्द में कुछ इश्यू ऐसे हो गए पर्थम निर्वाचन मंदल भारत में दलीतों को जो में से मेकड़ना ततकलिंग पर्दात मंत्री थे उन्होंने 1932 में गोष्णा की उस गोष्णा में उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मुस्मानों को शिकों को पर्थक निर्वाचक मंदल की सुविदा दलीतों को दी जाएगी इस बात को लेकर वापस ट्रिश्ट हो गया वापस गांधी जी अंसन पर चले गए और दलीतों का प् पर तक निर्वाचक मंदल की मांग की फिर गंदी जी और अमेरिटर के बीच में 1932 में फुना पैक होता है फुना पैक होता है उसको अब भूदी चल्चा दरेंगे सिंपल सा प्रश्ट में फुना प्रश्ट इंके मत्यों होगा गंदी और अंगरिक पिर इसके आगे स्वाचंद्र बोस पुना प्रश्ट में फिर इसके बाद में स्वाचंद्र बोस और गंदी जी का बिल्वाद भारत छोड़ों अंदोलंग फिर लीग मुस्लिम लीग और कॉंगरेस की टक्राव पिर बारत की आज़ादी कैसे हुई और वो सब पॉइंट्स है तो कल हम पह इसके नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो में पहले हमें जो अभी जो एक भी बिंगु लिखाए रहे हैं उनका उनके उपद उनके जुम्हात पुन पॉइंट्स करेंगे, नेक्स्ट वीडियो हम पूस रहे हैं, जैन्या बारत